So guys recently Android 11 की ऑफिशियल वीडियो अपलोड हुई थी यूट्यूब पे और उसमें आपको सारे android 11 के फीचर्स देखने को मिल जाते थे और उसी न्यूज़ के बाद आपको OnePlus Oxygen OS, Samsung One UI 3.0 and Realme UI 2.0 की अपडेट की न्यूज़ देखने को मिल जाती थी। तो यहाँ पे ये जो अपडेट्स है आपको जल्दी इन कंपनीज के फ्लैगशिप फ़ोन्स में देखने को मिल सकते हैं एंड जो budget and mid range phone है उनमें भी आपको लेटर नेक्स्ट ईयर में देखने को मिल सकती है ये अपडेट। और आपको क्या फीचर्स इन स्मार्टफोन की अपडेट्स में देखने को मिलेगी वो मैं आपको बताने वाला हूँ। सो बेसिकली मैं आपको नेक्स्ट जनरेशन ऑफ android के फीचर्स बताने वाला हूँ जो है android 11। सो android 11 में आपको काफ़ी कमाल के फीचर्स देखने को मिलते हैं और यहाँ पे बहुत ही स्पेसिफिक फीचर्स है, मतलब बहुत ही ज़्यादा फीचर्स आपको देखने को नहीं मिलेंगे। यहाँ पे बहुत ही you know like seven eight features आपको देखने को मिल जाएंगे, ज़्यादा भी कुछ इंप्रूवमेंट नहीं किए, बट डेफिनेटली जो भी नेक्स्ट वर्जन होगा उसमें आपको बग्स कम देखने को मिलेंगे एंड इसकी जो ओवरऑल स्टेबिलिटी है उसको android ने डेफिनेटली काफ़ी ज़्यादा इंप्रूव किया है। अब बात करते हैं सबसे पहले फीचर की, तो वो है कन्वर्जेशंस के लिए। मतलब आप सभी को पता है कि हमें दिन में बहुत ज़्यादा मैसेज आते हैं कंपनीज़ के, स्पेशली कंपनीज़ के एंड ब्रांड्स के। तो उन मैसेजेस में हमारे जो इंपॉर्टेंट मैसेजेस है वो खो जाते हैं एंड मतलब बहुत सारी रिंग्स होती है तो हमें पता ही नहीं चलता कि इंपॉर्टेंट मैसेज आया है या फिर कंपनी का मैसेज आया है। तो अब आप अपने मैसेजेस की प्रायोरिटी को सेट कर सकते हो। मतलब अगर आपको किसी इंपॉर्टेंट पर्सन से एक इंपॉर्टेंट मैसेज आता है तो आप उस इंपॉर्टेंट पर्सन की प्रायोरिटी को हाई पे रख सकते हो। तो जब भी उस पर्सन से आपको मैसेज आएगा तो आप मतलब आपका फ़ोन रिंग होगा एंड जो भी कंपनीज़ के मैसेजेस है या ब्रांड के मैसेजेस है उनको आप साइलेंट कर सकते हो। सो या ये काफ़ी इंटरेस्टिंग फीचर है। मतलब इनडायरेक्टली जिनको बहुत ज़्यादा एसएमएस आते हैं ना उनके लिए काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल फीचर होने वाला है। एंड एक और फीचर है चैट्स के रिगार्डिंग ही, मतलब आप अभी bubble chat I mean bubble icon को यूज़ करके चैट कर पाओगे। ये सेम तरीका है जब हम मैसेंजर को यूज़ करते थे ना, मतलब बबल आइकॉन पे टैप करके एक चैटिंग विंडो खुलता था उसमें हम चैट करते थे, वैसा ही सिस्टम आपको android 11 में इनबिल्ट देखने को मिलेगा। और ये मेजॉरिटी मतलब ऑलमोस्ट सारी एप्लीकेशंस को सपोर्ट करने वाला है, चाहे वो व्हाट्सअप हो या फिर कोई भी और एप्लीकेशन हो, आपको हर एक एप्लीकेशन के लिए ऐसा एक बबल आइकॉन देखने को मिलेगा और उस बबल आइकॉन पर टैप करने के बाद एक चैटिंग विंडो ओपन होगा। आप चाहे कोई भी एप्लीकेशन यूज़ कर रहे हो उसके ऊपर वो चैटिंग विंडो आ जाएगा और उस चैटिंग विंडो को यूज़ करके आप चैटिंग कर पाओगे बहुत ही ईजीली। तो कन्वीनियंस पे काफ़ी ज़्यादा ध्यान दिया है android 11 में। एंड इसके आगे आपको एक और इंटरेस्टिंग फीचर देखने को मिलता है एंड वो है स्क्रीन रिकॉर्डर। जी हाँ, अगर आपने 100% स्टॉक android फ़ोन यूज़ किया लाइक पिक्सल, तो आपको पता होगा कि पिक्सल डिवाइसेस में या फिर 100% स्टॉक android फ़ोन्स में आपको इनबिल्ट स्क्रीन रिकॉर्डर देखने को नहीं मिलता है। बट android 11 की अपडेट के साथ ये इशू सॉल्व हो जाएगी, मतलब आपको android 11 डिवाइसेस में इनबिल्ट स्क्रीन रिकॉर्डर देखने को मिल जाएगा और ये एक नॉर्मल स्क्रीन रिकॉर्डर नहीं होगा, ये screen recorder inbuilt audio record कर पाएगा एंड जो माइक्रोफोन की ऑडियो है वो भी रिकॉर्ड कर पाएगा। इनबिल्ट से मेरा मतलब है सिस्टम ऑडियो को रिकॉर्ड कर पाएगा एंड माइक्रोफोन की ऑडियो को रिकॉर्ड कर पाएगा। हालांकि हमें कस्टम यूआई में ये फीचर काफ़ी सालों से देखने को मिल रहा है, बट स्टिल android में आई मीन स्टॉक android में ये फीचर नहीं था जो आपको android 11 में देखने को मिल जाएगा। सो ये बहुत ही अच्छी बात है android 11 and stock Android devices के लिए। अब अगर हम बात करें दूसरे फीचर्स की तो यहाँ पे कंट्रोल्स को लेके बहुत ज़्यादा फीचर्स you know यहाँ पे बताए गए हैं। तो आप पावर बटन को प्रेस करके लॉन्ग प्रेस अगर आप करोगे तो आप मल्टीपल डिवाइसेस को कंट्रोल कर सकते हो, जो भी आपके डिवाइसेस आपके फ़ोन से कनेक्टेड है। तो एक मेन्यू आ जाएगी पावर बटन को लॉन्ग प्रेस करने के बाद और वहाँ पर आप अपने सारे डिवाइसेस को कंट्रोल कर सकते हो। एंड दूसरा फीचर ये है कि आपने अगर अपने मोबाइल में म्यूज़िक प्ले किया है तो अगर आपने ब्लूटूथ कनेक्ट की हुई है तो अगर आपको फ़ोन के स्पीकर पे वो गाना बजाना है तो आपको ब्लूटूथ डिस्कनेक्ट करना होगा। तो अब आपको ऐसा कुछ करने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि android 11 में आप डायरेक्टली स्विच कर सकते हो कि आपको कौन सा playback device you know select करना है। आपको फ़ोन का स्पीकर पे गाना बजाना है या फिर आपको ब्लूटूथ में गाने बजाना है, सो वो अब पॉसिबल है। तो ये बहुत ही you know convenient feature लगा मुझे। एंड मेरे को लाइक हर बार ऐसे ही करना पड़ता है, मतलब अगर मुझे स्पीकर पे गाने बजाने हैं तो मुझे ब्लूटूथ डिस्कनेक्ट करना पड़ता है। सो ये बहुत ही इरिटेटिंग हो जाता है मेरे लिए तो एटलीस्ट, आपका मुझे तो नहीं पता, बट uh, काफ़ी अच्छा फीचर लॉन्च किया है। एंड दूसरी चीज़ ये है कि आप अगर कार ड्राइव करते हो, android ऑटो का अगर आप यूज़ करते हो तो आपको जनरली उसे केबल से कनेक्ट करना पड़ता था, बट अब आप android 11 के साथ android ऑटो को वाईफाई से कनेक्ट कर पाओगे। सो ये बहुत ही अच्छी बात है एंड लाइक बहुत ही कन्वीनियंट फीचर हो जाता है, मतलब आपको केबल्स का केबल मैनेजमेंट इतनी नहीं करनी पड़ेगी। सो बहुत ही इंटरेस्टिंग फीचर आपको देखने को मिल जाता है यहाँ पे। एंड दूसरा फीचर है प्राइवेसी के रिलेटेड। तो अगर आप कोई भी न्यू ऐप्स android 11 के सिस्टम्स में इंस्टॉल करोगे तो आप उन्हें सिंगल टाइम के लिए परमिशंस ग्रांट कर सकते हो, लाइक फाइल्स की permission, microphone, camera, single time के लिए आप उन्हें परमिशंस ग्रांट कर सकते हो। एंड जैसे आप ऐप को ओपन करके बंद करोगे तो वो परमिशन उस ऐप के लिए डिनाई हो जाएगी। तो ऐसे में आप जब तक उस ऐप को यूज़ करोगे तब तक ही उसे परमिशन दी जाएगी। तो ये बहुत ही अच्छा प्राइवेसी फीचर है। एंड अगर आपने लाइक किसी भी ऐप के लिए ऑल टाइम परमिशन सेट की हुई है कि मतलब हमेशा उसको परमिशन देनी ही है मुझे, तो ऐसे में अगर आप उस पर्टिकुलर ऐप को लंबे समय तक अगर उसे यूज़ नहीं कर रहे हो तो उस उस ऐप की सारी परमिशंस डिनाई हो जाएगी। तो ऐसे में अगर आप ऐप को यूज़ नहीं कर रहे हो तो उसे कोई भी परमिशन नहीं मिलेगी और वो बैकग्राउंड में कुछ अपनी एक्टिविटीज़ को चला नहीं पाएगी। सो ये भी काफ़ी अच्छा प्राइवेसी फीचर लगा मुझे। एंड बाकी आपको सिस्टम अपडेट्स मिलती रहेगी प्ले स्टोर से, लाइक नॉर्मल आपको एप्लीकेशन की अपडेट तो मिलती है, बट थोड़ी सी सिक्योरिटी अपडेट्स भी आपको प्ले स्टोर के थ्रू देखने को मिलती रहेगी। तो यही थे कुछ फीचर्स android 11 के, और यहाँ पे ये वीडियो खत्म हो जाती है। और अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कर देना और शेयर कर देना अपने फ्रेंड्स के साथ, और साथ ही में कॉमेंट कर देना कि आपको अगली वीडियो किस टॉपिक पे चाहिए, और सब्सक्राइब कर देना मेरे चैनल Technalist को, क्योंकि मैं आपके लिए ऐसी वीडियोज़ लाता रहूँगा। जय हिंद, वंदे मातरम।